एवरीवन, इस वीडियो में हम class 6 सब्जेक्ट साइंस की वर्कशीट 23 करेंगे। डेट है इसकी 24 सितंबर 2021 और इसका टॉपिक है कंपोनेंट्स ऑफ फूड। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले प्लीज़ हमारे चैनल Mindboostingclasses को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। इस चैप्टर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में जाकर इस चैप्टर का ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे आपको वर्कशीट करने में आसानी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। Question 1, name 2 foods rich in each nutrient. तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन और रफेज, इनके आपको सोर्सेज बताने हैं। कौन से फूड आइटम में ये सारे जो है न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं ये आपको बताना है। जैसे कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट किसमें मिलता है? ब्रेड हो गया, राइस हो गया। उसके बाद बी है प्रोटीन, प्रोटीन मिल्क, एग इनमें मिलता है। सी है विटामिन, विटामिन आपको कैरेट और लेमन में मिलता है। डी है रफेज, वाटर और मिल्क। इस तरीके से टू टू एग्जाम्पल्स देने हैं। वैसे तो काफ़ी फूड्स में मिलता है, लेकिन आपको 2 फूड आइटम्स यहाँ पर लिखने हैं। इस तरीके से आप लोग लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कंपोनेंट्स ऑफ फूड का एक तरीके से पूरा डायग्राम दिया गया है कि कंपोनेंट्स ऑफ फूड कौन-कौन से होते हैं। Protein, fats, water, roughage, carbohydrate, vitamin और मिनरल्स, ये सारे कंपोनेंट्स होते हैं। तो एक एक करके इनके बारे में हम पढ़ते हैं। Protein is found throughout the body in muscles, bone, skin and hairs. Protein body में मसल्स में मिलता है, प्रोटीन बोन्स में मिलता है, स्किन में मिलता है और बालों में मिलता है। ठीक है। उसके बाद है fats. Fats give energy to the body. और फैट्स क्यों चाहिए? फैट्स हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। उसके बाद नेक्स्ट है वाटर और roughage. Helps in dissolving, absorbing and removing undigested food from the body. जो हमारे बॉडी में खाना पच नहीं पाया उसको अच्छी तरीके से निकालने के लिए हमें पानी और रफेज जो है लेते रहना चाहिए। ठीक है, पानी तो एटलीस्ट एक आठ ग्लास पूरे दिन में पीना चाहिए। Minerals are those solid substances whose intake helps us in the proper functioning of our body. अगर हम मिनरल्स लेंगे तो हमारी प्रॉपर फंक्शनिंग होती रहेगी, बॉडी की बॉडी जो है अच्छी तरीके से काम करेगी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है आपका vitamin. Vitamin are found in the food we eat and they are very important for the maintenance and growth of our body. Vitamins हमारी बॉडी के लिए मेंटेनेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारी बॉडी की ग्रोथ के लिए, जिससे हम लंबे हो सकें, लंबाई के लिए अच्छा रहते हैं और ग्रोथ के लिए भी विटामिन्स चाहिए होते हैं। उसके बाद है carbohydrate. Provide glucose to our body. Body को ग्लूकोज देने का काम कार्बोहाइड्रेट का होता है। तो ये सारे आपको कंपोनेंट्स दे रखे थे, इनके जो है यूजेस दे रखे थे। ठीक है, अब बैलेंस डाइट क्या होती है? A diet which contains the proper quantities and proportions of the needed nutrients to maintain good health. यानी बराबर मात्रा में सारी चीज़ें लेना, जिसमें फैट्स भी हो, प्रोटीन भी हो, carbohydrate, water, roughage, mineral, vitamins, ये सब हो, ऐसा खाना बराबर मात्रा में हमको ले, लेते रहना चाहिए। तो बैलेंस डाइट उसी को कहते हैं जिसमें हम प्रॉपर खाने को लें, कि प्रोटीन्स का भी खाना लें, फैट्स का भी खाना लें और बराबर क्वांटिटी में लें। ऐसा नहीं है कि फैट्स ज़्यादा ले लिया, प्रोटीन कम ले लिया। बैलेंस डाइट हम उसी को कहते हैं जिसमें सब कुछ बैलेंस हो, सब कुछ अच्छी मात्रा में हमारी अच्छी सेहत के लिए मेंटेन किया गया हो।
और उसमें बैलेंस अमाउंट होना चाहिए, प्रॉपर प्रोपोर्शंस होना चाहिए carbohydrate, fats, proteins, vitamin and water का, मिनरल्स और वाटर। तो ये सारी चीज़ें जिस खाने में अच्छी तरीके से हमें मिल सके, यानी जो हमारी एक डाइट है, मान लो ये ज़्यादातर बैलेंस डाइट का इस तरीके से जो है डायग्राम दिया गया होता है, फैट्स का खाना भी होता है उसमें, प्रोटीन्स का भी होता है, सब कुछ बराबर क्वांटिटी में जब हमें मिले तो हम बैलेंस डाइट ले रहे हैं, ठीक है, उसी को हम बैलेंस डाइट बोलते हैं। उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर टू है, below given are some pictures of eatables, add few from your end also, draw them in the appropriate space given on the plate to create a balance diet. तो यहाँ पर आपको चीज़ें दे रखी हैं, जैसे ये आलू हैं, ये बटर है, ये दालें हैं और ये ऑरेंज है। तो आप यहाँ लिखिएगा जैसे विटामिन, विटामिन आपको खुद से भी थोड़े से जोड़ने हैं, यहाँ पर तो ओनली फोर शो कर रखी हैं, आप थोड़े खुद से भी जोड़ सकते हैं। जैसे विटामिन हमें किस किस से मिलता है, ऑरेंज से मिलता है, ठीक है, ऑरेंज इधर दे रखा है तो ऑरेंज तो हम ऐसे ही लिख लेंगे, और एक खुद से मैंने जोड़ा है एप्पल, एप्पल से भी हमें विटामिन मिलता है। कार्बोहाइड्रेट के लिए यहाँ पर पोटैटोज़ दे रखे हैं, पोटैटोज़ से तो मिलता ही है, साथ ही साथ वीट, ये हमने अलग से जोड़ा है, वीट से भी हमें मिलता है। फैट्स हमें बटर से मिलता है जो ऑलरेडी शो है, और ऑयल से भी मिलता है। प्रोटीन हमें दालों से मिलता है, पल्सेस, और अलग से मैंने जोड़ा है एग्स, ठीक है। तो इस तरीके से आपको एक थाली बनानी है, उसमें ऐसे जो है डिवाइड करना है विटामिन, कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन, और उनके सोर्सेज लिख देने हैं जैसे मैंने इसमें लिखे हैं। वैसे यहाँ पर ड्रॉ करने के लिए बोला गया है, अगर जो बच्चे ड्रॉ करना चाहते हैं वो इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, ये वो ड्रॉ कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा जो है डायग्राम आपके लिए हो जाएगा। या तो ड्रॉ ड्रॉ करना है आपको तो आप ड्रॉ भी कर सकते हैं, और अगर आप लिखना चाहते हैं इस तरीके से तो आप ओनली लिख भी सकते हैं। सो वर्कशीट यहीं आपकी फिनिश होती है। आई होप आपको समझ आई होगी। सो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.